C.I.E.T.N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है कक्षा आठ की हिंदी की पाठे पुस्तक भारत की खोज का ध्वानी पाठ अध्याय पाँच नई समस्याए प्रिष्ट संख्या बहत्तर नई समस्याए अरब और मंगोल जब हर्ष उत्तर भारत में एक शक्तिशाली सामराज्य के शासक थे और विद्वान चीनी यात्री हुआन्त सांग नालंदा में अध्यायन कर रहे थे उसी समय अरब में इसलाम अपना रूप ग्रहन कर रहा था भारत के मध्य भाग तक पहुँचने में इसे लगभग 600 वर्ष लग गए और जब उसने राजनीतिक विजय के साथ भारत में प्रवेश किया तब वह बहुत बदल चुका था और उसके नेता दूसरे लोग थे अरब वाले भारत के उत्तर पश्चिमी छोर तक पहुँच कर वहीं रुक गए अरब सभ्यता का क्रमशह पतन हुआ और मध्य तथा पश्चिमी एशिया में तुर्की जातियां आगे आई भारत के सीमावर्ती प्रदेश से यही तुर्क और अफगान इसलाम को राजनीतिक शक्ती के रूप में भारत लाए अरबों ने बड़ी आसानी से दूर दूर तक फैल कर तमाम इलाके फतह किये पर भारत में वे तब भी और बाद में भी सिंध से आगे नहीं बढ़े शायद भारत तब भी आकर्मन कारियों को रोकने के लिए काफी मजबूत था किसी हद तक इसका कारण अरबों के आंत्रिक जगडे भी हो सकते है सिंध बगदाद की केंद्रिय सत्ता से अलग होकर एक छोटा सा स्वतंत्र राज्य हो गया हलांकी आकर्मन नहीं हुआ पर भारत और अरब के बीच संपर्क बढ़ने लगा दोनों और से यात्रियों का आना जाना हुआ राज दूतावासों की अदला बदली हुई भारतिये पुस्तकें विशेशकर गणित और खागोल शास्त्र पर बगदाद पहुची और वहां अरभी में उनके अनुवाद हुए बहुत से भारतिये चिकित सक बगदाद गए यह व्यापार और सांस्कृतिक संबंध उत्तर भारत तक ही सीमित नहीं थे भारत के दक्षिनी राजियों ने भी इसमें हिस्सा लिया विशेशकर राष्ट्र कूटों ने जो भारत के पश्चिमी तट से व्यापार किया करते थे प्रिष्ट संख्या तिहत्तर इस लगातार संपर्ख के कारण भारतियों को अनिवारे रूप से इस नए धर्म इसलाम की जानकारी हो गई इस नए धर्म को फैलाने के लिए प्रचारक भी आये और उनका स्वागत हुआ मस्जिदे बनी, ना शासन ने इसका विरोध किया और ना जनता ने, ना कोई धार्मिक जगडे हुए सब धर्मों का आदर और पूजा के सभी तरीकों के प्रती सहन शीलता का व्यवहार करना भारत की प्राचीन परंपरा थी अतह, राजनीतिक ताकत के रूप में आने से कई शताब्दी पहले इसलाम भारत में एक धर्म के रूप में आ गया था महमूद घजनबी और अफगान लगभग 300 वर्ष तक भारत पर कोई और आकर्मन नहीं हुआ एक हजार इस्वी के आसपास अफगानिस्तान के सुल्तान महमूद घजनबी ने भारत पर आकर्मन करने आरंभ किये महमूद घजनबी तुर्क था जिसने मध्ध एशिया में अपनी ताकत बढ़ा ली थी उसने बड़ी निर्ममता से कई आकर्मन किये जिन में बहुत खुन खराबा हुआ हर बार महमूद अपने साथ बहुत बड़ा खजाना ले गया हिंदू धूल कणों की तरह चारों तरफ बिखर गए और उनकी याद भर लोगों के मुह में पुराने किस्से की तरह बाकी रह गई जो तितर बितर होकर बचे रहे उनके मन में सभी मुसल्मानों के प्रती गहरी नफरत पैदा हो गई अनुमान लगाया जा सकता है कि महमूद ने कितनी तबाही की थी पर महमूद ने उत्तर भारत के सिर्फ एक टुकड़े को चुआ और लूटा था जो उसके धावे के रास्ते में पड़ा था पूरा मध्य पूर्वी और दक्षिन भारत उससे पूरी तरह बच गया था महमूद ने पंजाब और सिंधु को अपने राज्ये में मिला लिया वह हर धावे के बाद गजनी लोट जाता था वह कश्मीर पर विजय नहीं पा सका यह पहाडी देश उसे रोकने और मार भगाने में सफल हो गया काठिया वाड में सोमनात से लोटते हुए राजिस्थान के रेगिस्तानी इलाकों में भी उसे भारी हार खानी पड़ी इस आखरी धावे के बाद वह फिर नहीं लोटा महमूद की मृत्यू 1030 इस्वी में हुई उसकी मृत्यू के बाद 160 वर्षों से अधिक समय तक न तो भारत पर कोई आकर्मन हुआ और नहीं पंजाब के आगे तुर्की शासन का विस्तार हुआ इसके बाद शहाबुदीन गौरी के नाम के एक अफगान ने गजनी पर कबजा कर लिया और गजनवी सामराज्य का अंत हो गया उसने पहले लाहोर पर धाबा किया और फिर दिल्ली पर दिल्ली के राजा प्रिथ्वी राज चवहान ने उसे पूरी तरह पराजित कर दिया शहाबुदीन अफगानिस्तान लोट गया और अगले साल एक और फौज लेकर लोटा इस बार उसकी जीत हुई और ग्यारा सो बानवे इस्वी में वह दिल्ली के तख्त पर बैठा दिल्ली फतह करने का मतलब यह नहीं था कि बाकी भारत भी फतह हो गया दक्षिण में चोल शासक अभी तक बहुत शक्ति शाली थे और उनके अलावा दूसरे स्वतंतर राज्ये भी थे अफगानों को दक्षिण भारत के बड़े हिस्से तक अपने शासन का विस्तार करदे में देढ़ शताब्दी आउर लगी लेकिन इस नई व्यवस्था में दिल्ली का स्थान महतोपूर्ण भी था और प्रतिकात्मक भी भारत पर महमूद गजनवी के आकरमन का परिणाम यह हुआ कि कुछ समय के लिए पंजाब बाकी भारत से अलग हो गया बारवी शताब्दी के अंत में आने वाले अफगानों की बात कुछ और थी वे हिंद आरे जाती के लोग थे और भारत की जनता से उनका निकट का संबंध था लंबे समय तक अफगानिस्तान भारत का हिस्सा होकर रहा है और ऐसा होना उसकी नियती थी चौदवी शताब्दी के अंत में तुर्क मंगोल ताइमूर ने उत्तर की ओर से आकर दिल्ली की स्तलतनत को ध्वस्त कर दिया वह कुछ ही महिने भारत में रहा वह दिल्ली आया और लोट गया पर जिस रास्ते से वह आया उसी को उसने वीरान कर दिया जिन लोगों का उसने कतल किया था उन्ही की खोपणियों के मिनारों से वह रास्ते को सजाता चला गया दिल्ली खुद मुर्दों का शहर बन गई सवभाग्य से वह बहुत आगे नहीं बढ़ा और पंजाब के कुछ हिस्सों और दिल्ली को ही यह भयानक विपत्ती जेलनी पड़ी दिल्ली को मौत की नींद से उठने में कई वर्ष लगे जागने पर वह इस विशाल सामराज्य की राजधानी नहीं रह गई थी तैमूर के हमले ने सामराज्य को तोड़ दिया था और उसके खंड़हरों पर दक्षिन में कई राज्य उठ खड़े हुए थे इससे बहुत पहले चौदवी शताबदी के आरंभ में दो बड़े राज्य कायम हुए गुलबर्ग जो बहमनी राज्य के नाम से प्रसिद्ध है और विजय नगर का हिंदू राज्य दिल्ली की तबाही के बाद उत्तरी भारत कमजोर पढ़कर टुकड़ों में बढ़ गया दक्षिन भारत की स्थिती बेहतर थी और वहां के राज्यों में सबसे बड़ी और शक्तिशाली रियासत विजय नगर थी इस रियासत और नगर ने उत्तर के बहुत से हिंदू शरणार्थियों को आकर्शित किया उपलब्ध वृत्तांतों से पता चलता है कि शहर बहुत ही सम्रिद्ध और सुन्दर था जब दक्षिन में विजय नगर तरक्की कर रहा था उस समय उत्तर की पहाडियों से होकर एक और हमलावर दिल्दी के पास पानीपत के प्रसिद्ध मैदान में आया उसने 1526 इस्वी में दिल्दी के सिंहासन को जीत लिया मध्धे एशिया के तैमूर वन्ष का यह तुर्क मंगोल बाबर था भारत में मुगल सामराज्य की नीउं उसी ने डाली समन्वे और मिली जुली संस्कृती का विकास कबीर, गुरु नानक और अमीर खुसरो भारत पर मुस्लिम आकर्मन की या भारत में मुस्लिम युग की बात करना गलत और भामक है इस्लाम ने भारत पर आकर्मन नहीं किया, वह भारत में कुछ सदियों के बाद आया आकरमन तुरकों यानी महमूद ने किया था अफगानों ने किया था और उसके बाद तुरक मंगोल या मुगल आकरमन हुआ इनने से बाद के दो आकरमन महतोपूर्ण थे अफगानों को हम भारत का सीमावर्ती समुदाय कह सकते हैं जो भारत के लिए पूरी तरह अजनबी भी नहीं माने जा सकते उनके राजनीतिक शासन के काल को हिंद अफगान युग कहना चाहिए मुगल भारत के लिए बाहर के और अजनबी लोग थे फिर भी वे भारती धांचे में बड़ी तेजी से समा गए और उन्हों ने हिंद मुगल युग की शुरुआत की प्रिष्ट संख्या चिहत्तर उनके परिवारों का पूरी तरह भारतीय करण हो गया भारत को वे अपना घर और बाकी सारी दुनिया को विदेश मानने लगे राजनीतिक जगणों के बावजूद उन्हें सामान्यता इसी रूप में स्विकार कर लिया गया और राजपूत राजाओं में से भी बहुतों ने उन्हें अपना अधिराज मान लिया पर कुछ ऐसे राजपूत सरदार थे जिन्हों ने उनकी आधीनिता अस्विकार कर दी और भयंकर जगड़े हुए दिल्ली के प्रसिद्र सुल्तान फिरोज शाह की मां हिंदू थी यही स्थिती गयासुदीन तुगलक की थी अफगानी, तुर्की और हिंदू सावन्तों के बीच विवाह होते तो थे पर आम तौर पर नहीं दक्षिण में गुलबर्ग के मुसलिम शासक ने विजय नगर की हिंदू राजकुमारी से बहुत धूमधाम से विवाह किया था इस दौर में कुशल प्रशासन का विकास हुआ और यातायात के साधनों में विशेश रूप से सुधार हुआ मुख्यतह सैनिक कारणों से सरकार अब और अधिक केंद्री कृत हो गई गोकी उसने इस बात का ध्यान रखा कि स्थानिय रीती रिवाजों में हस्तक शेव ना करे शेर शाह जिसने मुगल काल के आरंभ में हस्तक शेव किया था अफगान शासकों में सबसे योग्य था उसने ऐसी माल गुजारी व्यवस्था की निव डाली जिसका आगे चल कर अकबर ने विकास किया अकबर के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री तोडर मल की नियुकती पहले शेर शाह नहीं की थी हिंदूों की क्षमता का अफगान शासक अधिकाधिक उपियोग करते गए भारत और हिंदू धर्म पर अफगानों की विजय का दोहरा असर पढ़ा ततकाल प्रभाव यह पढ़ा की लोग अफगान शासन में पढ़ने वाले क्षित्रों से दूर भाग कर दक्षिन की ओर चले गए जो बचे रहे उन्होंने विदेशी तौर तरीकों और प्रभावों से अपने को बचाने के लिए वर्ण विवस्था को और कठोर बना दिया दूसरी ओर विचारों और जीवन दोनों में इस विदेशी ढंग की ओर धीरे धीरे लोगों का रुजान पैदा होने लगा परिणाम तह समन्वय अपने आप रूप लेने लगा वास्तुकला की नई शैलियां उपजी, खाना पहनना बदल गया और जीवन अनेक रूपों में प्रभावित हुआ यह समन्वय संगीत में विशेश रूप से दिखाई पड़ा भारत की प्राचीन शास्त्रिय पद्धती का अनुसरण करते हुए उसने कई दिशाओं में विकास किया फारसी भाषा दर्वार की सरकारी भाषा बन गई और फारसी के बहुत से शब्द बोल चालकी भाषा में प्रवेश कर गए इसके साथ ही जन भाषाओं का भी विकास किया गया भारत में जिन दुर्भाग्य पूर्ण बातों में व्रिध्धी हुई उनमें एक परदा प्रथा थी ऐसा क्यों हुआ यह स्पष्ट नहीं है पर भारत में परदा प्रथा का विकास मुगल कालबे तब हुआ जब यह हिंदू और मुसल्मानों दोनों में पद और आदर की निशानी समझा जाने लगा आउरतों को अलग परदे में रखने की यह प्रथा उन इलाकों में उचे वर्गों में विशेश रूप से फैली जहां मुसल्मानों का प्रभाव सबसे अधिक था यानि उस मध्धे और विशाल पूर्वी प्रदेश में जिसमें दिल्ली, संयुक्त प्रांत, राजपूताना, बिहार और बंगाल आते हैं लेकिन अजीब बात यह है कि पंजाब और सरहदी सूबे में जो मुख्यता मुसलिम इलाके थे, परदे की प्रथा उतनी कड़ी नहीं थी दिल्ली में अफगानों के प्रतिष्ठित होने के साथ पुराने और नए के बीच एक समन्वय रूप ले रहा था इन में से अधिकतर परिवर्तन उच्च वर्गों में, अमीर उमराओं में हुए इनका असर विशाल जनसमुह पर, विशेशकर, देहाती जनता पर नहीं पड़ा उनकी शुरुवात दर्बारी समाज में होती थी और वे शहरों और कस्वों में फैल जाते थे इस तरह उत्तरी भारत में दिल्ली और संयुक्त प्रांत इसके केंदर बने ठीक उसी तरह जैसे ये पुरानी आर्य संस्कृती का केंदर रहे हैं पर इस आर्य संस्कृती का एक बड़ा हिस्सा दक्षिन की ओर खिसक गया जो हिंदू रूढी वादिता का गढ़ बन गया जब तैमूर के हमले से दिल्ली की सल्तनत कमजोर हो गई तो जौनपूर यानि संयुक्त प्रांत में एक छोटी सी मुस्लिम रियासत खड़ी हुई पूरी पंद्रहवी शताब्दी के दोरान यह रियासत कला, संस्कृती और धार्मिक सहिशुनुता का केंदर रही विकसित होती आम भाषा हिंदी को यहाँ प्रोचसाहित किया गया और हिंदूओं और मुसल्मानों के धर्मों के बीच समन्वय करने का प्रयास भी किया गया लगभग इसी समय उत्तर में सुदूर कश्मीर में एक स्वतंत्र मुसलिम शासक जैनुलाबदीन को उसकी सहिशुनुता और संस्कृत के अध्ययन और प्राचीन संस्कृती को प्रोचसाहित करने के कारण बहुत यश मिला पूरे भारत में यह नई उत्तेजना सक्रिय थी और नए विचार लोगों को परिशान कर रहे थे भारत विदेशी तत्वों को आत्म साथ करने का प्रयास कर रहा था और इस प्रक्रिया में थोड़ा बहुत खुद भी बदल रहा था इसी बीच कुछ नए ढंग के सुधारक खड़े हुए जिन्हों ने इस समन्वय का जान बूज कर समर्थन किया और अक्सर वर्ण व्यवस्था की निंदा या उप्यक्षा की पंद्रभी शताबदी में दक्षिन में रामानंद और उनके उनसे भी अधिक प्रसिद्ध शिष्य कबीर हुए कबीर की साखियां और पद आज भी बहुत लोक प्रिये हैं उत्तर में गुरु नानक हुए जो सिख धर्म के संस्थापक माने जाते हैं पूरे हिंदु धर्म पर इन सुधारकों के नए विचारों का प्रभाव पड़ा और भारत में इसलाम का स्वरूप भी दूसरे स्थानों पर उसके स्वरूप से किसी हद तक भिन्न हो गया इसलाम के एकेशुवर वाद ने हिंदु धर्म को प्रभावित किया और हिंदुओं के अस्पष्ट बहु देववाद का प्रभाव मुसल्मानों पर भी पड़ा। इन में से अधिकतर भारतिये मुसल्मान ऐसे थे जिन्होंने धर्म परिवर्तन किया था और उनका पालन पोशन प्राचीन परंपराओं में हुआ था और वे अब भी उन्ही से घ अधिकाधिक आत्मसात होने का सबसे महतोपूर्ण संकेत उनके द्वारा देश की आम भाषा का प्रयोग था गर्चे दर्बार की भाषा फार्सी बनी रही। आरंभ के लेखकों में सबसे प्रसिध अमीर खुसरो थे। वे तुर्क थे और उनका परिवार दो या तीन चोटी के कवि थे और उन्हे संस्क्रित का भी ज्ञान था। वे महान संगीत कार थे और उनकों ने भारतीय संगीत में कई मौलिक उद्भावनायं की थी। कहा जाता है कि भारत के लोकप्रिय तंत्री वाद्धे सितार का आविशकार उन्होंग ने ही किया था। उन्होंग ने ऐसे कई विशयों पर रचना की जिनमें भारत ने विशेश प्रगती की थी। इनमें धर्म, दर्शन, तर्क शास्त्र, भाषा और व्याकरण यानि संस्क संख्या, 89. उनकी प्रसिद्धि का आधार उनके लोकप्रचलित गीत हैं, जिन्हें उन्होंग ने बोल-चाल की सामान्ने हिंदी में लिखा था। उन्होंग ने भारतिय जनता से केवल उसकी भाषा ही नहीं ली, बल्कि उनके रीति-रिवाज और रहन-सहन के ढंग का भी उन्होंने विभिन रितुओं और जीवन के विभिन पहलूओं पर गीत लिखे। वे गीत अब भी उत्तर और मध्य भारत के किसी भी गाउं या नगर में सुनाई पड़ सकते हैं। अमीर खुसरों ने अंगिनत पहलियां भी लिखी। अपने लंबे जीवन काल में ही खुसरों अपने गीतों और पहलियों के लिए बहुत प्रसिद्ध हो गए थे। ऐसी कोई और मिसाल कहीं नहीं मिलती जहां छे सौ साल पहले लिखे गए गीतों की लोग प्रियता आम जनता के बीच बराबर बनी रही हो और बोलों में विना परिवर्तन किये वे अब भी उसी तरह गाए जाते रहे हों। बाबर और अकबर भारतीय करण की प्रक्रिया अकबर भारत में मुगल खांदान का तीसरा शासक था। फिर भी सामराज्य की बुनियाद उसी ने पक्की गी। उसके बाबा ने दिल्ली के सिंगहासन पर 1526 में विजय प्राप्त कर ली थी। भारत में आने के चार वर्ष के भीतर ही बाबर की मृत्यू हो गई। उसका अधिकतर समय युद्ध में और आगरा में एक भव्वे राजधानी बनाने में बीता। यह काम उसने कुस्तुन्तुनिया के एक प्रसिद्ध वास्तु शिल्पी को बुला कर कराया। नायक है और इस सब के अलावा विन्नम्र और दयालू है। आदर्शवादी और स्वप्न दर्शी है। साथी वह लोगों का ऐसा नेता है जो अपने अनुयाईयों में तीवर स्वामी भक्ति उत्पन कर सके। वह लोगों के दिल और दिमाग पर विजय हासिल करना चाहता थ अखंड भारत का पुराना सपना उसमें फिर आकार लेने लगा। ऐसा भारत जो केवल राजनीतिक द्रिष्टी से एक राज्य ना हो बलकि जिसकी जनता परस पर सहज संबध हो। प्रिष्ट संख्या अस्सी 1556 इस्वी से आरंभ होने वाले अपने लंबे शासनकाल के लगभग 50 वर्ष के दोरान वह बराबर इसी लक्षे की पूर्ती के लिए कोशिश करता रहा। बहुत से स्वाभिमानी राजपूत सरदारों को उसने अपनी ओर मिला लिया। उसने एक राजपूत राजकुमारी से शादी की। उसका बेटा और वारिस जहागीर इस तरह आधा मुगल और आधा हिंदु राजपूत था। जहागीर का बेटा शाह जहाँ भी राजपूत मा का बेटा था। इसलिए यह तुर्क मंगोल वन्ष तुर्क या मंगोल होने की अपिक्षा कहीं अधिक भारती ये था। राजपूत राजगरानों से संबंध बनाने से उसका सामराज्य बहुत मजबूत हुआ। राणा प्रताप ने एक ऐसे व्यक्ती से जिसे वह विदेशी विजेता समझता था आफचारिक संबंध जोडने की बजाए जंगलों में मारे मारे फिरना बेहतर समझा। इसी प्रिष्ट पर एक चित्र है और जो बुलंद दर्वाजा का चित्र है जो आगरा में स्थित है। आईए अब सुनते हैं पाठ प्रिष्ट संख्या इक्यासी अकबर ने अपने चारों और अत्यंत प्रतिभाशाली लोगों का समुदाए इकठा किया था जो उसके आदर्शों के प्रति समर्पित थे। इन लोगों में फैजी और अबुल फजल नाम के दो मशहूर भाई बीरवल, राजामान सिंग और अबदुल रहीम खानखाना शामिल थे। उसने एक ऐसे नए समन्वित धर्म की शुरुवात करने का प्रयतन किया जो सब को मानने हो। स्थवयम अकबर निश्चित रूप से हिंदूओं में उतना ही लोक प्रिये था जितना मुसल्मानों में। मुगल वन्ष भारत में इस तरह स्थापित हुआ जैसे वह भारत का अपना वन्ष हो। यांत्रिक उन्नती और रचनात्वक शक्ती में एशिया और यूरोप के बीच अंतर। अकबर के दर्बार के पुर्थगाली जेसुईट बताते हैं कि उसकी दिल्चस्पी बहुत सी बातों में थी और वह उन सब के बारे में जानकारी हासिल करना चाहता था। उसे सैनिक और राजनीतिक मामलों का पूरा ज्यान तो था ही, साथ ही बहुत सी यांत्रिक कलाओं का भी। फिर भी यह अजीब बात है कि उसकी जिग्यासा एक विंदू पर जाकर रुक गई। इसी प्रिष्ट पर एक और चित्र है और ये लाल किला दिल्ली का चित्र है। आईए अब सुनते हैं पाठ। प्रिष्ट संख्या बयासी यदि अकबर ने इस तरफ ध्यान दिया होता और पता लगाया होता कि संसार के दूसरे हिस्सों में क्या हो रहा है तो उसने सामाजीक परिवर्तन की बुनियाद रख दी होती। लेकिन उसके सामने बड़ी समस्या यह थी कि वह इसलाम के साथ राष्ट्रिय धर्म और लोगों के रीती रिवाजों का मेल करा के राष्ट्रिय एक्ता कैसे कायम करे। पाठ सुनने से पहले इस प्रिष्ट पर एक और चित्र है जो ताज महल का चित्र है जो हम सब जानते हैं कि आगरा में स्थित है आईए अब सुनते हैं पाठ इस तरह भारत की सामाजिक स्थिती में अकबर भी कोई बुन्यादी अंतर पैदा नहीं कर सका और उसके बाद भारत ने फिर अपना गतिहीन और अपरिवर्तनशील जीवन अपना लिया अकबर ने जो इमारत खड़ी की थी वह इतनी मजबूत थी कि दुर्वल उत्तराधीकारियों के बावजूद वह सो साल तक कायम रही सिंगहासन के लिए शहजादों में लगातार युद्ध होते रहे और केंद्रिय शक्ती कमजोर पड़ती गई पर दर्बार का प्रताप बना रहा और सारे एशिया और योरोप में आलीशान, मुगल, बादशाहों का यश फैल गया वास्तुकला की दृष्टी से दिल्ली और आग्रा में सुंदर इमारतें तयार हुई यह भारतीय मुगल कला दक्षिन और उत्तर में मंदिरों और दूसरी इमारतों की सजावट और अलंकरण की शैली से एक दम भिन्न थी प्रेरित वास्तुकारों और निर्माताओं ने आग्रा में ताजमहल को मुहबत भरे हाथों से खड़ा किया उत्तर पश्चिम से आने वाले आकर्मनकारियों और इसलाम का भारत पर बहुत प्रभाव पड़ा इस टकराहट ने उन बुराईयों को खोल कर रख दिया जो हिंदू समाज में घर कर गई थी जात पांत की सडांध, अच्छूत प्रथा और अलग-अलग रहने की बेढब प्रवृती इसलाम के भाईचारे और अपना मानने वालों के बीच बराबरी के सिध्धानतों का विशेशकर उन लोगों पर गहरा असर पड़ा जिन्हें हिंदू समाज में बराबरी का दर्जा देने से इनकार कर दिया गया था इस विचार धारात्मक टकराहट से कई आंदोलन उठ खड़े हुए जिनका उद्देश्य धार्मिक समन्वय करना था प्रिष्ट संख्या 83 यह बात ध्यान देने लायक है कि वर्गों का प्रभाव इस हद तक था कि नियमतह लोगों ने इसलाम में धर्म परिवर्तन सामुहिक रूप से किया उची जाती के लोगों में व्यक्ती कभी कभार अकेले धर्म परिवर्तन कर लेता था पर निम्नश्रिनी के लोगों में मुहले में एक जाती के लोग या फिर लगभग सारा गाउं ही धर्म बदल लेता था इसलिए उनका सामुहिक जीवन और कामकाज पहले ही की तरह चलते रहे केवल पूजा के तरीकों आदी में छोटे मोटे अंतर अवर्षे आगे इस कारण आज हम देखते हैं कि कुछ विशेश पेशे और शिल्प ऐसे हैं जिन पर मुसल्मानों का एकाधिकार है इस तरह कपड़ा बुनेने का काम मुख्यता और ज्यादतर हिस्तों में पूरी तरह मुसल्मान करते हैं भारत में रहने वाले अधिकतर मुसल्मानों ने हिंदू धर्म से धर्म परिवर्तन किया था कुछ लंबे संपर्ख के कारण भारत के हिंदूओं और मुसल्मानों ने बहुत सी समान विशेश्ताएं, आदतें, रहने सहने के धंग और कलात्मक रुचियां विक्सित की वे शांतिपूर्वक एक कौम के लोगों की तरह साथ साथ रहा करते थे एक दूसरे के तिवहारों और जल्सों में शरीक होते थे एक ही भाषा बोलते थे तथा बहुत कुछ एक ही तरह से रहते थे और एक दम एक जैसी आर्थिक समस्याओं का सामना करते थे यह तमाम आपसदारी और एक साथ रहना सहना उस वर्ण व्यवस्था के बावजूद हुआ जो ऐसे मेल मिलाप में बाधक थी एकाद उदाहरणों को छोड़कर आपस में शादी ब्याह नहीं होते थे और जब ऐसा होता था तो दोनों पक्ष मिलकर एक नहीं होते थे आपसी खानपान भी नहीं होता था पर इस मामले में बहुत कड़ाई नहीं बरती जाती थी औरतों के परदे में अलग थलग रहने से सामाजिक जीवन के विकास में रुकावट आई गाउं की आम जनता में अर्थात आबादी के बड़े हिस्से में जीवन मिला जुला था और उनमें सामुहिकता कहीं अधिक थी गाउं के सीमित घेरे के भीतर हिंदू और मुसल्मानों के बीच गहरे संबंध थे वर्ण व्यवस्था से कोई बाधा नहीं होती थी और हिंदूों ने मुसल्मानों को भी एक जात मान लिया था वे एक दूसरे के तेवहारों में शरीक होते थे और कुछ अर्ध धार्मिक से तेवहार इन दोनों के बीच समान रूप से मनाए जाते थे उनके लोक गीत भी एक ही थे इन में से ज़्यादातर लोग किसान, दस्तकार और शिल्पी थे मुगल शासन के दौरान बहुत से हिंदूों ने दर्बार की भाषा फार्सी में पुस्तकें लिखी इन में से कुछ पुस्तकें काल जयी रचनाएं मानी जाती हैं इसी समय मुसल्मान विद्वानों ने फार्सी में संस्कृत की पुस्तकों का अनुवाद किया और हिंदी में लिखा हिंदी के सबसे प्रसिध कवियों में दो हैं मलिक मुहम्मद जायसी जिन्हों ने पदमावत लिखा और अब्दुल रहीम खान खाना जो अकबर दर्बार के अमीरों में से थे और उनके सनरक्षक के पुत्र थे खान खाना अरबी, फार्सी और संस्कृत तीनो भाषाओं के विद्ध्वान थे और उनकी हिंदी कविता का स्तर बहुत उचा था कुछ समय तक वे शाही सेना के स्तिप हसालार रहे, फिर भी उन्होंने मेवाड के उन राणा प्रताप की प्रशंसा में लिखा जो अकबर से युद्ध करते रहे और उनके सामने कभी हथियार नहीं डाले औरंग जेव ने उल्टी गंगा बहाई, हिंदू राष्ट्रवाद का उभार, शिवाजी औरंग जेव समय के विपरीत चलने वाला शासक था, अपनी सारी योग्यता और उत्साह के बावजूद, उसने अपने पूर्वजों के द्वारा किये गए कामों पर पानी फेरने का प्रयास किया वह धर्मांध और कठोर नैतिक्तावादी था, उसे कला या साहित्य से कोई प्रेम नहीं था हिंदूओं पर पुराना घ्रिनित, जजिया कर लगा कर और उनके बहुत से मंदिरों को तुड़वा कर, उसने अपनी प्रजा के बहुत बड़े हिस्से को नाराज कर दिया उसने उन अभिमानी राजपूतों को भी नाराज कर दिया, जो मुगल सामराज्य के अबलंब और स्तंभ थे उत्तर में सिख उठ खड़े हुए, वे हिंदू और मुस्लिम विचारों का किसी हद तक समन्वे करने वाले शांती प्रिये समुदाय के प्रतिनिधी थे, जो दमन और अत्याचार के विरुद्ध एक सैनिक विरादरी के रूप में संगठित हो गए भारत के पश्चीमी समुदर तठ पर उसने प्राचीन राष्ट्र कूटों के वन्षज लड़ाकू मराठों को कुरुद्ध कर दिया ठीक ऐसे समय में जब उनके बीच एक अदभुत सेरा नायक उठ खड़ा हुआ था प्रिष्ट संख्या 85 मुगल सामराज्य के दूर दूर तक फैलेक शेत्रों में उत्तेजना फैल गई और पुनर जागरण वादी विचारपन अपने लगा जिसमें धर्म और राष्ट्रवाद का मेल था वह आधुनिक युग जैसा धर्म निरपेक्ष धंग का राष्ट्रवाद नहीं था नाहीं इसकी व्यापती पूरे भारत में थी धर्म और राष्ट्रियता के मेल ने दोनों ही तत्वों से शक्ति और संबधता हासिल की लेकिन उसकी कमजोरी भी इसी मेल से पैदा हुई थी यह केवल खास किस्म की और आन्शिक राष्ट्रियता थी जिसमें धर्म के एक शेतर से बाहर पढ़ने वाले तमाम भारतिय तत्वों का समावेश नहीं था हिंदु राष्ट्रवाद उस व्यापक राष्ट्रियतावाद के मार्ग में बाधक था जो धर्म और जाती के भेद भाव से उपर उठ जाती है विशेशकर मराठों की आउधारणा व्यापक थी और जैसे जैसे उनकी शक्ती बढ़ी उनके साथ इस आउधारणा का भी विकास हुआ 1784 इस्वी में वारिन हैंस्टिक्स ने लिखा था हिंदोस्तान और दखिन के तमाम लोगों में से केवल मराठों के मन में राष्ट्र प्रेम की भावना है जिसकी गहरी चाप राष्ट्र के हर व्यक्ती के मन पर है मराठे अपनी राजनीतिक और सैनिक विवस्था और आदतों में उदार थे और उनके भीतर लोकतांत्रिक भावना थी इससे उन्हें शक्ती मिलती थी शिवा जी और अंगजेव से लड़ा जरूर पर उसने मुसलमानों को खुल कर नौकरियां दी मुगल सामराज्य के खंडित होने का महतोपूर्ण कारण आर्थिक धाचे का चर्मराना था किसान बार बार विद्रो हो करते थे इन में से कुछ आंदोलन बड़े पैमाने पर हुए थे 1679 के बाद जाट किसान जो राजधानी से बहुत दूर नहीं थे बार बार दिल्ली सरकार के खिलाफ उठ खड़े होते रहे गरीब लोगों का एक अन्य विद्रो हो सतनामियों का था उस समय जब सामराज्य में फूट और बगावत फैली हुई थी पश्चिमी भारत में नई मराथा शक्ती विकास कर रही थी और अपने को मजबूत कर रही थी शिवा जी जिनका जन्म 1627 इसवी में हुआ था पहाडी इलाकों के सक्त जान लोगों के आदर्ष छापा मार नेता थे उनके घुरसवार दूर दूर तक छापे मारते थे उन्होंने सूरत को जहां अंग्रेजों की कोठियां थी लूटा और मुगल सामराज्य के दूर दूर तक फैले क्षेत्रों पर चोथ कर लगाया उन्होंने मराठों को एक शक्तिशाली संगठित फौजी दल का रूप दिया उन्हें राष्ट्रियता वादी प्रिष्ठ भूमी प्रदान की और दुर्जेय शक्ति का रूप दिया 1680 इस्वी में उनकी मृत्यू हो गई लेकिन मराठा शक्ति तब तक बढ़ती रही जब तक भारत पर उसका प्रभुत्व नहीं हो गया प्रभुत्व के लिए मराठों और अंग्रेजों के बीच संगर्ष अंग्रेजों की विजय सन 1707 में और अंगजेब की मृत्यू के बाद एक सो वर्ष तक भारत पर अधिकार करने के लिए विबिध रूपों में संगर्ष चलता रहा अठार्वी शताब्दी में भारत पर अधिकार के चार दावेदार थे इनमें से भारतिय थे मराठे और दक्षिन में हैदर अली और उसका बेटा टीपू सुल्तान विदेशी थे फ्रांसिसी और अंग्रेज सदी के पूरवार्ध में यह लगभग निश्चित जान पड़ता था कि मराठे पूरे भारत वर्ष पर अपनी हुकूमत कायम कर लेंगे और मुगल शासन के उत्राधिकारी होंगे कोई शक्ती इतनी मजबूत नहीं रह गई थी कि उनका सामना कर सके ठीक उसी समय 1749 इस्वी में उत्तर पश्चिम में एक नया बवंडर उठ खड़ा हुआ और इरान का नादिर्शाह दिल्ली पर तूट पड़ा उसने बड़ी मार काट और लूट पाट मचाई और अपने साथ बेशुमार दौलत ले गया जिसमें प्रसिद्ध तख्ते ताउस भी था दिल्ली के शासक कमजोर और नपुनसक हो चुके थे और मराठों से नादिर्शाह की टकरहाट नहीं हुई उसके हमले से मराठों का काम आसान हो गया वे बाद के वर्षों में पंजाब में भी फैल गए एक बार फिर ऐसा लगा कि भारत मराठों के अधीन हो जाएगा प्रिष्ट संख्या 87 नादिर्शाह के आकर्मन से दिल्ली के मुगल शासकों का अधिकार और राज्य का रहा सहा दावा भी खत्म हो गया जिस किसी के पास उन्हें नियंत्रित करने की शक्ती होती वे उसी के हाथ की कट फुतली भर रह जाते नादिर्शाह के आने से पहले ही उनकी यह हालत हो चुकी थी उसने इस प्रक्रिया को पूरा कर दिया फिर भी चले आते रिवाजों के दबाओ के कारण अंग्रेजी इस्ट इंडिया कंपनी और दूसरे लोग भी उनके पास प्लासी की लडाई से पहले तक उपहार और कर भेजते रहे बाद में भी लंबे समय तक कंपनी दिल्ली के उस बादशाह के एजेंट के रूप में काम करती रही जिसके नाम के सिक्के 1835 तक चलते रहे नादिर शाह के हमले का दूसरा परिणाम यह हुआ कि अफगानिस्तान भारत से अलग हो गया अफगानिस्तान जो बहुत लंबे समय से भारत का हिस्सा था उससे कट कर अब नादिर शाह के राज्ये का हिस्सा बन गया बंगाल में जालसाजी और बगावत को बढ़ावा दे कर कलाईव ने थोड़े से प्रयास से सन 1757 में प्लासी का युद्ध जीत लिया इस तारीख से कभी-कभी भारत में अंग्रेजी सामराज्य की शुरुवात मानी जाती है जल्दी ही पूरा बंगाल और बिहार अंग्रेजों के हाथ आ गया इनके शासन की शुरुवात के साथ ही 1770 इस्वी में इन दोनों सूवों में भयंकर आकाल पड़ा जिससे इस घनी आबादी वाले इलाके की एक तिहाई से अधिक आबादी नश्ट हो गई दक्षिन में अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच संघर्ष जो विश्वव्यापी युद्ध का ही एक हिस्सा था अंग्रेजों की विजए में समाप्त हुआ और भारत से फ्रांसीसियों का लगभग नाम और निशान मिट गया फ्रांसीसियों के भारत से हट जाने के बाद तीन ताकतें बाकी रह गई जो अधिकार के लिए संघर्ष कर रही थी प्लासी में उनकी जीत और बंगाल और बिहार में फैलने के बावजूद भारत में ऐसे लोगों की संख्या बहुत कम थी जो अंग्रेजों को ऐसी शक्ती के रूप में देखते हों जिनकी नियती में पूरे भारत पर राज्य करना हो अब भी सबसे पहला स्थान मराठों को ही दिया जाता था वे सारे पश्चिम और मध्ध भारत में यहां तक की दिल्ली तक फैले हुए थे और उनका साहस और युद्ध करने की योग्यता प्रसिद्ध थी प्रिष्ट संख्या 88 हैदर अली और टीपु सुल्तान भी विकट विरोधी थे जिन्होंने अंग्रेजों को बुरी तरह हराया था और इस्ट इंडिया कंपनी की शक्ति को लगभग खर्म कर दिया था पर वे दक्षिन तक सीमित रहे और पूरे भारत पर उनका कोई प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं पड़ा हैदर अली एक अद्भुत व्यक्ति और भारतिय इतिहास का उल्लेखनिय व्यक्तित्व था उसका आदर्श किसी हद तक राष्ट्रिय था और उसमें कलपनाशील नेता के गुन थे मैसूर के टीपू सुल्तान को अंग्रेजों ने अंततह 1799 इस्वी में पराजित कर दिया और इस तरह मराठों और अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कंपनी के बीच आखरी मुकाबले के लिए मैदान साफ हो गया लेकिन मराठा सरदारों के बीच आपसी बैर था और अंग्रेजों ने उनसे अलग अलग युद्ध करके उन्हें पराजित किया उन्होंने 1804 इस्वी में आग्रा के पास अंग्रेजों को बुरी तरह हराया लेकिन 1808 इस्वी तक आते आते मराठा शक्ती अंतिम रूप से कुचल दी गई और उन बड़े सरदारों ने जो मध्य भारत में उनका प्रतिनिधित्व कर रहे थे इस्ट इंडिया कंपनी के आधीनिता स्विकार कर ली अंग्रेज इसके बाद भारत के अधिकांश भाग के शासक हो गए और वे देश पर सीधे या फिर अपने अधिनस्थ राजाओं के माध्यम से शासन करने लगे हमें बार-बार याद दिलाया जाता है कि अंग्रेजों ने भारत को अभ्यवस्था और अराजक्ता से बचाया यह बात एक हद तक सही है कि उन्हों ने इस यूग के बाद जिसे मराठों ने आतंक का यूग कहा है सूभ्यवस्थित शासन कायम किया लेकिन यह अभ्यवस्था और अराजक्ता कुछ दूर तक इस्ट इंडिया कमपनी और भारत में उनके प्रतिनिधियों की नीती के कारण ही फैली थी यह कल्पना भी की जा सकती है कि अंग्रेजों की सहायता के बिना भी संगर्ष की समापती के बाद शांती और व्यवस्थित शासन की स्थापना हो ही सकती थी प्रिष्ट संख्या नमासी रणजीत सिंग और जै सिंग आतंक के इस दोर में जनता, सामान्यत, त्रस्त और पस्त जरूर थी पर अनेक व्यक्ति ऐसे अवश्य रहे होंगे जो उस समय सक्रिये नई शक्तियों को समझना चाहते होंगे लेकिन घटनाओं की बाढ़ ने उन्हें दबा दिया और उनका कोई प्रभाव ना पड़ सका ऐसे व्यक्तियों में जिनमें जिग्यासा भरी हुई थी महाराजा रणजीत सिंग थे वे जाट सिख थे जिन्होंने पंजाब में अपना सामराज्य कायम किया था बाद में यह सामराज्य कश्मीर और सरहदी सुवे तक फैल गया अपनी कमजोरियों के बावजूद वह एक अधभुत व्यक्ति था वह अत्यंत मानविये था उसने एक राज्य और शक्ति शाली सेना का निर्मान किया फिर भी वह खून खराबा पसंद नहीं करता था जब इंग्लेंड में छोटे मोटे चोर उचक्कों को भी मौत की सजा भोगनी पड़ती थी उसने मौत की सजा बंद कर दी चहे जुर्म कितना ही बड़ा हो युद्ध के सिवाए उसने कभी किसी की जान नहीं ली एक दूसरा पर कुछ और ही अलग धंग का भारती राजनेता राज पुताने में जैपूर का सवाई जैसी था उसका समय कुछ और पहले था और उसकी मृत्यू 1743 इस्वी में हुई थी वह आउरंग जैप की मृत्यू के बाद होने वाली उथल पुतल के समय में हुआ था वह इतना चतूर और आउसरवादी था कि एक के बाद एक लगने वाले धक्कों और परिवर्तनों के बावजूद बचा रहा वह बहादूर योद्धा और कुशल राजनईक तो था ही इससे बढ़कर वह गणीतग्य, खगोल विज्ञानी और नगर निर्मान करने वाला था और उसकी दिल्चस्पी इतिहास के अध्यायन में थी जैसी ने जैपूर, दिल्ली, उज्जैन, बनारस और मतुरा में बड़ी-बड़ी वेधर शालाएं बनाई उसने जैपूर नगर बसाया उसने उस समय के कई योरोपिये नगरों के नक्षे इकठे किये और फिर अपना नक्षा खुद बनाया इन पुराने योरोपिये नगरों के कई नक्षे जैपूर के अजायब घर में सुरक्षित हैं जैपूर नगर की योजना को अब भी नगर निर्मान का आदर्श समझा जाता है लगातार युद्धों और दर्बारी शड्यंत्रों के बीच अक्सर खुद उल्जे रहने पर भी जैसीह ने बहुत कुछ किया जैसीह की मृत्यू के केवल चार वर्ष पहले नादिर शाह का आकर्वन हुआ भारती इतिहास के सबसे अंधकारमय युग में जब उथल पुथल, युद्ध और उपद्रवों से महौल भरा था राज पुताना के ठेट सामन्ती वातावरण में जैसीह ने वैज्यानिक की तरह उठकर काम किया यह बात बहुत महत्वपून है प्रिष्ट संख्या नब्बे भारत की आर्थिक प्रिष्ट भूमी इंग्लेंड के दो रूप अपने प्रारंभिक दिनों में इस्ट इंडिया कंपनी का मुख्य काम था भारतिये माल लेकर योरोप में व्यापार करना कंपनी को इससे बहुत लाव हुआ भारतिये कारीगरों और शिल्पियों की कारीगरी इस स्तर की थी कि वे इंग्लेंड में उत्पादन के उच्चितर तकनीकों का बड़ी सफलता से मुकाबला कर सकते थे जब इंग्लेंड में मशीनों का यूग शुरू हुआ उस समय भी भारतिये वस्तुएं इतनी बहुतायत से वहां भरी रहती थी कि भारी चुंगी लगा कर और कुछ चीजों का तो आना बंद करके रोकना पड़ा पर यह बात स्पष्ट है कि भारत का अर्शतंत्र चाहे जितना विकसित रहा हो वह बहुत दिनों तक उन देशों के माल से मुगाबला नहीं कर सकता था जिनका अउद्योगी करण हो चुका था अवर्शेक हो गया था कि या तो वह अपने यहां कलकार खाने लगाए या विदेशी आर्थिक घुस पैट के सामने समर्पन करे जिसका आगे परिणाम होता राजनीतिक हस्तक शेप हुआ यह कि विदेशी राजनीतिक हुकूमत ने यहां पहले आकर बड़ी तेजी से उस अर्थ तंत्र को नश्ट कर दिया जिसे भारत ने खड़ा किया था और उसकी जगह कोई निश्चित और रचनात्मक चीज सामने नहीं आई इस्ट इंडिया कंपनी सर्वशक्ति मान थी ब्यापारियों की कंपनी होने के कारण वह धन कमाने पर तुरी हुई थी ठीक उस समय जब वह तेजी से अपार धन कमा रही थी एडम स्मिथ ने सन 1776 में दि वेल्थ आप नेशन्स में लिखा एक मात्र व्यापारियों की कंपनी की सरकार किसी भी देश के लिए सबसे बुरी सरकार है इंग्लेंड का भारत में आगमन तब हुआ जब 1620 में रानी एलिजबेद ने इस्ट इंडिया कंपनी को परवाना दिया उस समय शेक्सपियर जीवित था और लिख रहा था 1608 में मिल्टन का जन्म हुआ उसके बाद हैंपडन और कॉमविल सामने आए और राजनीतिक क्रांती हुई 1660 इस्वी में इंग्लेंड की रॉयल सोसाइटी की स्थापना हुई जिसने विज्ञान की प्रगती में बहुत हिस्सा लिया सव साल बाद कपड़ा बुनने की तेज धरकी का आविशकार हुआ और उसके बाद तेजी से एक-एक करके कातने की कला, इंजन और मशीन के करगे निकले इन दो में से भारत काउन सा इंग्लेंड आया? शेक्स्तियर और मिल्टन वाला? शालीन बातों, लेखन और बहादूरी के कारनामों वाला? राजनितिक क्रांती और स्वाधीनता के लिए संघर्ष करने वाला? विज्ञान और तकनीक में प्रगती करने वाला इंग्लेंड? या फिर बरबर दंड सहिता और निशन्स व्यवहार वाला वह इंग्लेंड जो सामन्तवाद और प्रतिक्रियावाद से घिरा हुआ था? ये इंग्लेंड एक दूसरे को प्रभावित करते हुए साथ साथ चल रहे हैं और इन्हें एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता फिर भी यह हो जाता है कि गलत इंग्लेंड गलत भारत के संपर्क में आकर उसे बढ़ावा दे सैयुक्त राज अमरीका के स्वतंत्र होने का समय लगभग वही है जो भारत के स्वतंत्रता खोने का समय है यह सच है कि अमरीकियों में बहुत से गुण हैं और हम में बहुत से कमजूरियां हैं यह भी सच है कि अमरीका में नई शुरुआत के लिए बिलकुल अंचुआ और साफ मैदान था जबकि हम प्राचीन स्मृतियों और परंपराओं से जक्ड़े हुए थे फिर भी इस बात की कल्पना करना कठीन नहीं है कि यदि ब्रिटेन ने भारत में यह बहुत भारी बोज नहीं उठाया होता जैसा कि उन्हों ने हमें बताया है और लंबे समय तक हमें स्वराज करने की वह कठीन कला नहीं सिखाई होती जिससे हम इतने अंजान थे तो भारत ना केवल अधिक स्वतंत्र और अधिक सम्रिद्ध होता बलकि विज्ञान और कला के क्षेत्र में और उन सभी बातों में जो जीवन को जीने योग्य बनाती हैं उसने कहीं अधिक प्रगती की होती यहां यह पाठ समाप्त हुआ अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की हिंदी की पाठे पुस्तक भारत की खोज वाचनस्वर अजीत होरो निर्माण सहयोग सौम्या मलिक ध्वन्यंकन विकास सांगवान निर्माण वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत